ज्यान मंत्रा हूम रेमिडीज में आप सभी लोगों का स्वागत है आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप अपने सपने में शादी देखें तो उसका क्या मतलब होता है अक्सर लोग अनेक प्रकार के सपने देखते हैं मगर 99 प्रतिशत सपने जो व्यक्ति देखते हैं वो याद नहीं रहते केवल एक प्रतिशत सपने ही याद रहते हैं और जो सपने हम सुबे सुबे ब्रह्म योग के समय यानि की 4-5 बजे देखते हैं वह सपने अवश्य ही सच होते हैं रात को देखे गए सपने जरूरी नहीं है कि वहाँ सच हो और उनका जो फल प्राप्ती हो वहाँ अवश्य निकट भविश्य में जल्द हो तो आईए जानते हैं कि शादी का देखना क्या मतलब दिखाता है सपने में तो सबसे पहले शादी देखना बहुत अशुब माना गया है अगर आप सपने में देखें कि किसी की भी आपकी या आपके परिवार में या आपकी किसी मित्र की सपने में शादी हो रही है तो वहाँ बहुत अशुब सपना माना गया है वैसे तो शादी का होना अगर हम देखें तो बहुत शुब होता है मगर यही शादी अगर हम सपने में देखें तो बहुत अशुब होता है तो सबसे पहले अगर आप देखें कि शादी में दूला दूलन फेरे ले रहे हैं तो वो भी अशुब और बुरा सपना माना गया है इसका मतलब होता है कि निकट भविश्य में कोई न कोई बाधा कोई न कोई दिक्कत आपके कारे में आने वाली है अगला अगर मान लीजिये आप शादी की अंगुठी देखें कि एक दूसरे को दूला दूलन शादी की अंगुठी पहना रहे हैं या शादी की अंगुठी किसी भी प्रकार से आप अपने सपने में देखें तो इसका मतलब होता है कि कोई न कोई शत्रू की बाधा आपके न अगर आप शादी की बरात देखें जो बरात निकलती है अगर वो सपने में आप देखें तो इसका मतलब होता है कि निकट बविश्य में कोई ना कोई रोग या बीमारी आपको या आपके किसी भी परिवार के सदस्य को लग सकता है अगर आप एक साथ दुला दुलन को खड़े वे देखें अपने सपने में तो इसका मतलब होता है कि कोई नो कोई मानसिक परिशानी आपको निकट भविश्य में होने वाली है अगर ये सपना आप सुवे सुवे देखेंगे यानि की भ्रम योग में चार पांच बजे के आस पास तो उसका फल आपको अवश्य ही जल्दी प्राप्त होगा तो अभी के लिए बस इतना ही अगर आप और जादा जानकारी टोने टोटके उपाई पे जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल ग्यान मंत्रा हूम रेमिडीस सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद